एक shaft से दूसरे shaft में पावर ट्रांसमिट करने के लिए हम लोग shaft coupling का यूज करते हैं। लेकिन आपको क्या पता है shaft coupling के जो टाइप्स रहते हैं, कितने टाइप से shaft coupling रहते हैं और उनका जो एप्लीकेशन रहता है वो एप्लीकेशन क्या रहता है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे थर्टीन टाइप के shaft coupling जो नॉर्मली हर इंडस्ट्री में लगभग यूज होते हैं और उनका जो एप्लीकेशन रहता है उनका एप्लीकेशन सब क्या रहता है। तो चलिए जल्दी से करते हैं इस वीडियो को शुरू।
कोपलिंग का जो सबसे पहला टाइप होता है वो होता है Rigid Couplings. Rigid Couplings कहाँ यूज किया जाता है? जहाँ आपको सॉलिड कोपलिंग का जरूरत रहता है, उसके अलावा उसमें नॉन फ्लेक्सिबल रहना चाहिए। दोनों shaft के बीच में पावर ट्रांसमिशन करने के लिए उस जगह में हम लोग Rigid Coupling का यूज करते हैं। लेकिन Rigid Coupling में आपका जो दो shaft रहता है वो परफेक्टली अलाइन होना चाहिए, उसके अलावा दोनों के बीच में कोई भी relative motion नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो कोपलिंग का दूसरा टाइप रहता है वो रहता है Flexible Coupling. Flexible Coupling का कहाँ यूज होता है? जहाँ दो एक shaft से दूसरे shaft में पावर ट्रांसमिशन करते वक्त आपका दोनों shaft के बीच में स्लाइटली misalignment हो सकता है। उसके अलावा कहीं भी अगर vibration क्रिएट होता है तो vibration को इजीली ऑब्जर्व करने का जरूरत रहता है, उस जगह में हम लोग Flexible Coupling का यूज करते हैं। उसके बाद जो तीसरा टाइप का कोपलिंग रहता है वो रहता है Gear Coupling. Gear Coupling कहाँ यूज किया जाता है? जहाँ एक shaft से दूसरे shaft में पावर ट्रांसमिशन करते वक्त high torque का ट्रांसमिशन होता है, उस जगह में हम लोग Gear Coupling का यूज करते हैं। हम लोग जहाँ Gear Coupling यूज करते हैं वहाँ स्लाइटली angular misalignment को ये कैरी कर सकता है। इसको यूज किया जाता है हेवीली मशीनरी इक्विपमेंट में। उसके बाद जो चौथा कोपलिंग रहता है वो रहता है Grid Coupling. Grid Coupling को कहाँ यूज किया जाता है? जहाँ आपका misalignment दोनों shaft के बीच में माइनर रहता है, उसके अलावा शॉक भी थोड़ा ऑब्जर्व कर सकता है, उस जगह में हम लोग Grid Coupling का यूज करते हैं। Grid Coupling का यूज कहाँ होता है? नॉर्मली कन्वेयर में, पंप में Grid Coupling का यूज किया जाता है। उसके बाद जो कोपलिंग रहता है वो कोपलिंग है यूनिवर्सल जॉइंट या तो यू जॉइंट। नॉर्मली जहां आपका shaft में परफेक्टली अलाइनमेंट रहता है उस जगह में हम लोग इस टाइप का कोपलिंग का यूज करते हैं और उसके अलावा ये नॉर्मली यूज रहता है ऑटोमेटिव एप्लीकेशन में। उसके बाद जो छठा टाइप का कोपलिंग रहता है वो रहता है Oldham coupling. दो shaft में पावर ट्रांसमिशन के लिए, उसके अलावा अगर दोनों shaft में थोड़ा पैरेलली misalignment रहता है उसको कैरी करने के लिए इस टाइप का कोपलिंग का यूज किया जाता है। नॉर्मली इंडस्ट्री में इस टाइप का कोपलिंग का यूज किया जाता है। उसके बाद का जो कोपलिंग रहता है वो रहता है Disc coupling. Disc coupling का यूज किया जाता है? जहां आप जहां आपको टॉर्शनल स्टिफनेस और एक्यूरेसी चाहिए उस जगह में हम लोग Disc coupling का यूज करते हैं। Normally machining tool, printing press में इस कोपलिंग का ज़्यादा यूज रहता है। उसके बाद आठवां जो कोपलिंग रहता है वो रहता है Bellows coupling. Bellows coupling कहाँ यूज किया जाता है? जहां आपका जीरो बैकलैश और जहां आपका हाई टॉर्शनल स्टिफनेस रहता है उस जगह में हम लोग इस टाइप का कोपलिंग का यूज करते हैं। उसके बाद जो नोवा टाइप का कोपलिंग रहता है वो रहता है Jaw coupling. इसको हम लोग नॉर्मली छोटे इक्विपमेंट जैसे छोटे पंप, छोटे मशीनरी इक्विपमेंट में यूज करते हैं। ये स्मॉल misalignment को कैरी कर सकता है।
उसके बाद दसवां टाइप का जो कॉपलिंग रहता है वो रहता है टॉर्सनल Rigid Couplings, जहाँ भी आपका प्रिसिशन आकुलर misalignment और, और आपका torque ट्रांसमिशन चाहिए और torque ट्रांसमिशन क्रिटिकल होता है, उस जगह में हम लोग इस टाइप का कॉपलिंग का यूज करते हैं। नॉर्मली रोबोटिक इक्विपमेंट में इस टाइप का कॉपलिंग का यूज किया जाता है। उसके बाद ग्यारहवां टाइप का जो कॉपलिंग रहता है वो रहता है Hydraulic Coupling. Hydraulic Coupling में हाइड्रोलिक फ्लूइड का यूज किया जाता है पावर ट्रांसमिशन के लिए, और इसका यूज कहाँ रहता है? नॉर्मली हाइड्रोलिक इक्विपमेंट में इसका ज़्यादा यूज रहता है। और बार बार टाइप का जो कॉपलिंग रहता है वो रहता है Magnetic Coupling. इस टाइप का कॉपलिंग कहाँ यूज किया जाता है? जहाँ रोटेटिंग shaft में हर्मेटिक सील होना चाहिए, उस जगह में इस टाइप का कॉपलिंग यूज किया जाता है। नॉर्मली केमिकल इंडस्ट्री में इस टाइप का कॉपलिंग यूज किया जाता है। उसके अलावा मैग्नेटिक ड्राइव पंप में भी इस टाइप का कॉपलिंग यूज किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने बात किया कुछ ऐसे कॉपलिंग टाइप के बारे में जो नॉर्मली मार्केट में ज़्यादा यूज होते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा ही पसंद है या तो आगे भी आप इस तरह से वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए।